नमस्कार मैं हूँ अंजली और आप देख रहे हैं BNN News तो चले शुरात करते हैं आज की प्रमुखबर से शिवपुली निवासी लड़के की सोशल मीडिया पर दतिया के लड़के से दोस्ती हुई ओनलाइन दोस्ती जल्द ही प्यार में बदल गई इसके बाद दोनों ने शादी का फैसला किया परिवार वाले राजी नहीं हुए तो दोनों ने लव मारेज कर ली घर छोड़कर दोनों ग्वालियर में रहने लगा लेकिन शादी के महीने भर के अंदर ही दोनों में विवाद होने लगा सोमवार को पती ने पीट दिया तो दुखी यूवती सुसाइड करने किले पर जाँ पहुची वहां मौजूद टोरिस्ट ने पुलिस को खबर दी पुलिस ने मौकी पर पहुचकर यूवती की जान बचा ली यूवती ने बताया कि उसके हाथों की महंदी का रंग भी नहीं उत्रा था लेकिन पती घर में जगड़े करने लगा गौलियर के लिए पर सोमवार को टूरिस्ट की भीड़ थी इस दोरां बहुडा पुर्थाने में किसी अंजान शक्स ने फोन कर सूचना दी कि एक यूवती रोती हुई किले की तरफ जा रही है थाने से खबर मिलने पर किले के आसपास मौजूद पुलिस टीम को एक्टिव किया गया पुलिस वाले किले पर लड़की को तलाश करने लगे तब ही लोगों ने बताया कि सूसाइड पॉइंट की तरफ एक यूवती जा रही है सिपाही अर्विंद राजावत लीला धर गौरव और धर्मेंदर सिंग मौके पर पहुँचे तब ही एक यूवती किले पर सूसाइड पॉइंट के पास रोते हुए पहुची सिपाहियों ने यूवती को किले से नीचे कूदने से पहले ही रोक लिया सिपाहियों ने उससे परिशानी पूछी तो यूवती ने बताया कि वो जान देने के लिए आई है यूवती ने इसके बाद दोनों ने लव मारेज़ की, इसके बाद दोनों गौालियर के बहुडा पुर्धाना शेतर में रामपुरी महले में किराय के मकान में रहने लगे, यूफ्ती ने बताय कि उसके हाथों की मेंधी का रंग भी नहीं उत्रा था, लेकिन पती घर में जगड़े करने लगा, शादी के पंदरा दिन बाद ही वो गाली का लौच करने लगा और अब दो दिन से उसके साथ मार्पीट कर रहा गई, यूफ्ती ने बताया कि वो अपने ससुराल और माय के जा नहीं सकती, ऐसे में उसके पास जान देने के अलावा कोई रास्ता नहीं बचा था, इस करने का वदा किया है, खबरों में अब तक लिए बस अतना ही, मिलते हैं फ्रेंसे ही किसी बड़ी खबर के साथ, तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए BNN News